हेलो बच्चों, तो कैसे हैं आप लोग? मैं मनीष राज, आपका MR Sir. KINEMATICS के फर्स्ट फोर लेक्चर में हमने डिस्टेंस, डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी, एक्सेलरेशन को कंसेप्चुअली समझा था और वेरिएबल एक्सेलरेशन पे बेस्ट क्वेश्चन किए थे। Variable acceleration means acceleration is not constant, और एक्सेलरेशन कांस्टेंट नहीं है तो इक्वेशन ऑफ मोशन वैलिड नहीं होता है। जो set of three equation of motion आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा, हम भी डिस्कस करेंगे उस पर, लेकिन जब एक्सेलरेशन कांस्टेंट है तभी इक्वेशन ऑफ मोशन वैलिड होता है। अगर एक्सेलरेशन वेरिएबल है तो इक्वेशन ऑफ मोशन वैलिड नहीं होगा। फिर क्या करेंगे? इक्वेशन ऑफ मोशन से सॉल्व नहीं करके हम लोग इंटीग्रेशन एंड डिफरेंशिएशन का यूज करेंगे। तो लास्ट क्लास में हमने बेसिकली इंटीग्रेशन एंड डिफरेंशिएशन की मदद से खूब सारे सवाल सॉल्व किए थे। उसमें आपने ध्यान दिया होगा, पोजीशन गिवन होता है तो डिफरेंशिएट करके वेलोसिटी निकालते हैं, वेलोसिटी गिवन है तो डिफरेंशिएट करके एक्सेलरेशन निकालते हैं। अगर आपको एक्सेलरेशन गिवन है, वेलोसिटी निकालना है तो आप इंटीग्रेशन करते हैं, वेलोसिटी गिवन है, डिस्प्लेसमेंट निकालना है तो आप क्या करते हैं, इंटीग्रेशन करते हैं। ये सीरीज भी मैंने आपको सिखाया था। KINEMATICS के इस लेक्चर में, लेक्चर नंबर फाइव में भी हम लोग बात करेंगे वेरिएबल एक्सेलरेशन पे बेस्ट क्वेश्चन के बारे में। अभी भी हम लोग वेरिएबल एक्सेलरेशन के कुछ क्वेश्चंस देखेंगे, ठीक है बेटा। तो आइए शुरू करते हैं एक छोटे से सवाल से। If position x is equal to t cube plus six t plus four, then nature of acceleration will be. Nature of acceleration का मतलब यह हुआ साहब कि एक्सेलरेशन, अच्छा ऑप्शन के फॉर्म में दे देता हूं, यूनिफॉर्म मोशन है, यूनिफॉर्म मोशन, मोशन कैसा है, यूनिफॉर्म मोशन, फिर uniform acceleration, uniform acceleration, option C non uniform acceleration, option D zero acceleration. कभी कभी ऐसे सवाल पूछे जाते हैं, velocity as a function of time given होगा, acceleration as a function of time given होगा, और आपसे पूछेगा साहब कि बताइए एक्सेलरेशन का नेचर कैसा है, मोशन का नेचर कैसा है। तो देखिए position as a function of time given है, इस पोजीशन को डिफरेंशिएट करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, वेलोसिटी। dx by dt क्या होगा साहब, three t square plus six, four का डिफरेंशिएशन तो जीरो होगा। इसको एक बार और डिफरेंशिएट करो, देखो बेटा three t square, a is equal to होता है dv by D T, इसको डिफरेंशिएट करोगे सिक्स टी प्लस जीरो तो जीरो ही आ जाएगा। मतलब acceleration is equal to sixty आया है। T is equal to zero रखोगे तो एक्सेलरेशन जीरो हो जाएगा, t is equal to one रखोगे एक्सेलरेशन सिक्स होगा, t is equal to two रखोगे एक्सेलरेशन ट्वेल्व होगा, t is equal to three रखोगे एक्सेलरेशन एटीन होगा। मतलब क्या है, acceleration depends upon time, acceleration is variable not constant, acceleration variable होगा। तो क्या लिखेंगे, non uniform acceleration, and acceleration time के साथ बढ़ भी रहा होगा।
तो एक्सेलरेशन खुद है, नॉन जीरो एक्सेलरेशन है, वेरिएबल एक्सेलरेशन है, तो वेलोसिटी तो बदलेगा ही, और वेलोसिटी अगर बदल गया तो मोशन नॉन यूनिफॉर्म होगा, यूनिफॉर्म मोशन नहीं होगा। क्लियर है, समझ आया? ठीक है, यहां पे ध्यान देना, टाइम के फंक्शन, सॉरी पोजीशन के फंक्शन में टाइम का पावर थ्री था, वन भी था, लेकिन मैक्सिमम पावर की बात करेंगे। अगर मैं if position ऐसा लिख दूं, if position x is equal to four t square plus six t minus eight, अब मैं एक्सेलरेशन का नेचर देखूं, मोशन का नेचर देखूं, तो यहां पे देखना, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे d x by d t तो आपको मिलने वाला है वेलोसिटी। इसका डिफ्रेंशिएशन बताइए क्या होगा, टी स्क्वायर, तो ये होगा साहब एट टी प्लस सिक्स। एक बार और डिफ्रेंशिएट कर दो वेलोसिटी को, मतलब पोजीशन को एक बार डिफ्रेंशिएट किया तो वेलोसिटी, इसको एक बार डिफ्रेंशिएट किया तो एक्सेलरेशन इज इक्वल टू क्या होगा, एट बाहर टी का डिफ्रेंशिएशन वन, एट। तो एक्सेलरेशन आपका आ गया एट मीटर पर सेकंड स्क्वायर। कैसा एक्सेलरेशन है? कांस्टेंट है। एक्सेलरेशन जीरो तो नहीं है, कांस्टेंट एक्सेलरेशन है। और एक्सेलरेशन होगा तो rate of change in velocity को ही एक्सेलरेशन कहते हैं, मतलब rate of change in velocity eight है, मतलब वेलोसिटी चेंज हो रही है। Acceleration is constant, acceleration is constant but motion is non uniform, motion is non uniform. क्यों साहब? अगर, अगर एक्सेलरेशन कांस्टेंट तो मोशन नॉन यूनिफॉर्म क्यों है? तो मोशन की यूनिफॉर्मिटी, यूनिफॉर्म होगा या नहीं होगा कौन डिसाइड करता है? Velocity. If velocity is constant then motion is uniform, if velocity is variable then motion will be non uniform. ठीक है ना बेटा? अब सुनना ढंग से, तुम, तुम्हें ऐसा नहीं लग रहा कि पोजीशन के फंक्शन में अगर टाइम का पावर टू है तो एक्सेलरेशन कांस्टेंट आए, दो बार डिफ्रेंशिएट करने से कांस्टेंट टर्म आ रहा है। अगर पावर थ्री होता तो तीन बार डिफ्रेंशिएट करने से कांस्टेंट टर्म आता है, लेकिन पोजीशन को दो ही बार डिफ्रेंशिएट करते तो आप कहां पहुंच जाते हैं? एक्सेलरेशन पे। तो क्या आप ये कंक्लूजन लिख सकते हैं कि if, uh, position as a function of time में टाइम का पावर टू हो तो एक्सेलरेशन कांस्टेंट होगा, अगर थ्री है तो एक्सेलरेशन कांस्टेंट नहीं होगा, फोर है तो एक्सेलरेशन कांस्टेंट नहीं होगा। अब उसी तरीके से वेलोसिटी पे मैं एक बार फोकस करूं, वेलोसिटी पे फोकस करूं तो एक बार डिफ्रेंशिएट करके वेलोसिटी आ गया था ये। अब वेलोसिटी के फॉर्मूले में टाइम का पावर क्या है? टू। तो देखिए एक्सेलरेशन एक बार डिफ्रेंशिएट करूंगा तो टू बाहर आ जाएगा, मतलब टाइम रह जाएगा। लेकिन अगर वेलोसिटी के फॉर्मूले में velocity as a function of time given है और वेलोसिटी के फॉर्मूले में टाइम का पावर वन है, और वैसे भी लॉजिकली जब यहाँ पे टाइम का पावर टू होगा, डिफ्रेंशिएशन से पावर को एक से सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, एक से कम कर देते हैं, तो एक ही टाइम का पावर बनेगा। देख ना भाई, यहाँ पे एक बार डिफ्रेंशिएट किया तो देख वेलोसिटी क्या एट टी, मतलब t to the power one, तो एक्सेलरेशन देखो कांस्टेंट आ गया। मतलब पोजीशन के फंक्शन में टाइम का पावर टू, वेलोसिटी के फंक्शन में टाइम का पावर वन है, तो पक्की बात है एक्सेलरेशन कांस्टेंट होगा, नहीं तो एक्सेलरेशन कांस्टेंट नहीं होगा। क्लियर है? अच्छा सर अगर ऐसा है तो if x is equal to four by t, plus four t plus six. अब नेचर ऑफ एक्सेलरेशन बताइए सर। अब नेचर ऑफ एक्सेलरेशन निकालने के लिए ध्यान से देखना अच्छे से एकदम। यहाँ पे वन अपॉन टी है और ये फोर टी प्लस सिक्स है। जब आप इसको डिफ्रेंशिएट करोगे d x by d t, constant term रहेगा बेटा बाहर, एंड वन अपॉन टी का डिफ्रेंशिएशन होता है minus one upon t square. कैसे? तो टी को जब ऊपर ले जाओगे तो टी का पावर माइनस वन बनेगा, माइनस वन बाहर, टी का power minus one, minus one, minus two, और माइनस टू को नीचे लाओगे तो टी स्क्वायर। समझ आया? फोर टी में फोर बाहर, टी का डिफ्रेंशिएशन वन और सिक्स का डिफ्रेंशिएशन जीरो। ये आया तुम्हारा वेलोसिटी। इसको एक बार और डिफ्रेंशिएट कर दो, मतलब पोजीशन को दो बार डिफ्रेंशिएट कर दो तो ये एक्सेलरेशन होगा। तो एक्सेलरेशन इज इक्वल टू क्या होगा, ढंग से देखना, फोर बाहर और ये ऊपर ले जाओगे तो t to the power minus two, तो माइनस टू बाहर आएगा तो minus minus plus eight into t to the power minus three, eight divided by t cube. मतलब एक्सेलरेशन डिपेंड्स अपॉन टाइम, जैसे जैसे टाइम बढ़ेगा एक्सेलरेशन घटता जाएगा, लेकिन होगा एक्सेलरेशन टाइम पे डिपेंडेंट। मतलब एक्सेलरेशन कैसा है, वेरिएबल नॉट कांस्टेंट। एक्सेलरेशन कैसा है साहब, वेरिएबल आया है। आपको ये बात समझ आया यहां तक? बेसिक फंडामेंटल सी बात है। कई बार वेलोसिटी पोजीशन गिवन होता है तो तुम्हें क्या याद रखना है कि अगर पावर निगेटिव हो, पोजीशन के फंक्शन में टी का पावर निगेटिव हो तो पक्की बात है एक्सेलरेशन वेरिएबल होगा। तो एक ही फिक्स नंबर है, टी के एक्स के फॉर्मूले में टी का पावर टू ही होना चाहिए, तभी एक्सेलरेशन कांस्टेंट होगा, नहीं तो नहीं होगा। जैसे यहां पे बात करते हैं x is equal to A sine omega t, क्या लिखा है, ए साइन ओमेगा टी। अब बताओ एक्सेलरेशन ऑफ नेचर कैसा होगा, x is equal to A sine omega t. तो यहां पे जब डिफ्रेंशिएट करोगे तो v इज इक्वल टू हो जाएगा साहब d x by d t. इसको डिफ्रेंशिएट करो तो आपको याद है ए कांस्टेंट है बाहर होगा और टी के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर रहे हो तो साइन कुछ का डिफ्रेंशिएशन होगा, कॉस कुछ इंटू कुछ का डिफ्रेंशिएशन, तो ओमेगा बाहर टी का डिफ्रेंशिएशन वन, तो एक ओमेगा यहां से मल्टीप्लाई होगा, तो वेलोसिटी आएगा आपका a omega cos omega t. इसको एक बार और डिफ्रेंशिएट करो, एक बार और डिफ्रेंशिएट करोगे तो एक्सेलरेशन आ जाएगा आपका ए ओमेगा कॉस कुछ का डिफ्रेंशिएशन होता है minus sine omega t into एक बार ओमेगा और मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो एक्सेलरेशन आएगा minus A omega square sine omega t. और sine omega t, A sine omega t को एक्स भी लिख सकते हैं, तो A is equal to minus omega square A sine omega t. देखो यहाँ पे ए साइन ओमेगा टी को एक्स लिख सकते हो, तो एक्स, तो acceleration as a function of position आ गया, A is equal to minus omega square x. तो देखो यहाँ पे एक्सेलरेशन टाइम पे डिपेंड कर रहा है, एक्सेलरेशन पोजीशन पे डिपेंड कर रहा है, मतलब एक्सेलरेशन है कैसा, वेरिएबल एक्सेलरेशन है सर। कैसा है एक्सेलरेशन, वेरिएबल इन नेचर है, मतलब साफ समझ में आ गया। अच्छा <clears throat> और देख रहे हो तो देख ही लो, x इज इक्वल टू मान लो four e to the power t है, बताओ एक्सेलरेशन कैसा होगा, वेरिएबल।
कोई डिफरेंशिएशन करने की जरूरत नहीं है। Acceleration will be variable, acceleration will be variable, differentiation करने की जरूरत तक नहीं है। क्लियर है ये बात? तो क्या समझ आया? हमने पोजीशन दिया हुआ था आपको, वेलोसिटी भी दे सकता हूँ। तो पोजीशन के फंक्शन में टाइम का पावर टू हो तभी एक्सेलरेशन कांस्टेंट होगा। अगर पोजीशन, अ, के फंक्शन में टाइम का पावर, अ, टू नहीं है, साइन टी है या e to the power t है या टी क्यूब है या पावर टू से कम है, निगेटिव में है, तो पक्का एक्सेलरेशन वेरिएबल या जीरो होगा। एक्सेलरेशन कांस्टेंट सिर्फ और सिर्फ तभी हो सकता है जब टाइम, अ, पोजीशन के फंक्शन में टाइम का पावर टू और वेलोसिटी के फंक्शन में टाइम का पावर वन हो। क्लियर है ये बात? स्क्रीन पॉज करके लिखिए, एकदम बेसिक फंडामेंटल सी बात करिए मैंने। स्क्रीन पॉज करके लिखिए, स्क्रीन पॉज करिए फटाफट, स्क्रीन पॉज कर लीजिए भाई, कर लिया। चलो देखो अब यहां पे समझना कि velocity as a function of position अगर मैं दे दूं, velocity function of a position दे दूं, वेलोसिटी पोजीशन पे डिपेंडेंट है, उस केस में अगर आपको एक्सेलरेशन देखना है, नेचर देखना है, तो कैसे देखेंगे? देख लेंगे सर, कोई बात नहीं है। पोजीशन टाइम का फंक्शन था तो हमने डिफरेंशिएशन से देख लिया था, तो पोजीशन एक्स का भी फंक्शन होगा तो भी हम देख सकते हैं। देखिए please, if v is equal to k x, if velocity is equal to k x, then nature of acceleration will be, then nature of acceleration. तो एक्सेलरेशन का नेचर कैसा होगा समझिएगा प्लीज। <clears throat> यहां पे a is equal to dv by dt नहीं लिखेंगे, v into dv by dx लिखेंगे, सही बात है। तो acceleration is equal to v, तो एग्जैक्टली v यही है, तो kx ही लिखेंगे बेटा। और dv by dx में <clears throat> इसको डिफ्रेंशिएट करोगे x के रिस्पेक्ट में तो k बाहर, x का डिफ्रेंशिएशन वन, तो ये एज it is k रहेगा। मतलब acceleration is equal to k square x। और ये बड़ी आश्चर्य की बात है, बहुत ही ज्यादा आश्चर्य की बात है। क्या सर, क्या आश्चर्य हो रहा है? आश्चर्य ये हो रहा है कि if velocity is proportional to x, velocity linearly variable with x, velocity और x का ग्राफ बनाओगे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, v और x का ग्राफ तो कैसा बनेगा? Straight line. ईमानदारी समझना बहुत मुश्किल बात है ये, ढंग से सुनो। Velocity is proportional to x, k constant है तो दोनों का पावर वन वन होता है तो ग्राफ स्ट्रेट लाइन बनता है। तो एक्सेलरेशन और x का ग्राफ कैसा बनेगा? Straight line. क्यों सर, ये थोड़ी ना होता है, वेलोसिटी प्रोपोर्शनल टू x तो एक्सेलरेशन भी प्रोपोर्शनल टू x, मैथमेटिकली आ रहा है। V is equal to k x, अगर मैं यहां पे देखूं a is equal to v dv by dx, तो v को एज it is k x लिखूंगा और k बाहर होगा तो x का डिफरेंशिएशन वन आ जाएगा, तो ये k से मल्टीप्लाई हो जाएगा, k square x आ रहा है। बहुत जबरदस्त फंक्शन है ये। बताइए एक्सेलरेशन वेरिएबल है कांस्टेंट है? ऑब्वियसली वेरिएबल है, x पे डिपेंड कर रहा है, लीनियरली बढ़ेगा। हाँ, इसका स्लोप के स्क्वायर होगा, इसका स्लोप के होगा। अच्छा सर, अच्छा आप बताओ, if v is equal to k x square है तो Then nature as a, acceleration as a function of x क्या होगा? वही बात है यार, a is equal to v into d by d x, कोई रॉकेट साइंस नहीं, एकदम आसान बात है। के एक्स स्क्वायर, ये v की वैल्यू रख दिया, d v by d x यहाँ पे रखेंगे, k बाहर इंटू टू एक्स, तो देखिए k square, two k square x cube, two k square x cube. बताओ एक्सेलरेशन कैसा है? वेरिएबल है, कोई मतलब नहीं है। कांस्टेंट एक्सेलरेशन की तलाश है हमें कि v के फंक्शन में, v के फॉर्मूले में x का पावर क्या हो कि एक्सेलरेशन कांस्टेंट हो। तो मान लीजिए k root x लिखा, then nature of acceleration, then nature of acceleration, nature of acceleration बताइए क्या होगा। <clears throat> सुनिए, a is equal to आप लिखेंगे v into d v by d x, पक्की बात है, ठीक है। V की वैल्यू बोलिए k root x, ठीक है सर। इसी k root x को x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करके मल्टीप्लाई करेंगे तो k बाहर होगा और रूट एक्स का डिफ्रेंशिएशन होगा one upon two root x. यहां से रूट एक्स से रूट एक्स कैंसिल, जवाब आएगा k square by two constant. तो ये चमत्कार तभी हो सकता है जब वेलोसिटी के फॉर्मूले में x का पावर क्या हो, वन बाई टू, तभी ये चमत्कार हो सकता है, तभी एक्सेलरेशन कांस्टेंट हो सकता है। क्लियर है यहाँ पे? तो मैंने अभी आपको सात आठ सवाल करा दिए, सिर्फ ये चेक करना सिखाया है कि किस केस में एक्सेलरेशन कांस्टेंट है और किस केस में एक्सेलरेशन कांस्टेंट नहीं है। क्लियर है? इसको ढंग से लिख लीजिए, इसको ढंग से लिख लीजिए और मुझे बताइए। स्क्रीन पॉज करके इसको लिख लीजिएगा बेटा, कोई खास बात नहीं है। अब मुझे देखिए, बताइए, क्या मैं ये बात रट लूं क्या कि पोजीशन के फॉर्मूले में t का पावर टू हो, वेलोसिटी t के प्रोपोर्शनल हो और वेलोसिटी रूट एक्स के प्रोपोर्शनल हो, तो पक्की बात है कि एक्सेलरेशन कैसा होगा, कांस्टेंट होगा। इस केस में एक्सेलरेशन कांस्टेंट होगा और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। अब मैं कोई सा भी सवाल लिखूंगा तुरंत देख के बता दोगे कि एक्सेलरेशन कांस्टेंट है या वेरिएबल है, पक्की बात है। देखो मैं लिखता हूं, मैं फंक्शन लिखता हूं, इसमें तुमने, तुम्हें बताना है in which option, in which option acceleration is constant. आपको बस बताना है कि किस ऑप्शन में एक्सेलरेशन कांस्टेंट है। पहला x t is equal to constant, बढ़िया फंक्शन है, x t is equal to constant, तो यहां से आ जाएगा x is proportional to one upon t, है ना, two x is equal to one upon root t, three x is equal to t का power three, four x is equal to e का power t, five x is equal to cos t, six x is equal to t to the power three by two, seven x is equal to root t root t plus five, eight v is equal to t square, nine v is equal to sine t, ten v into t बराबर constant, eleven v t square is equal to constant, twelve v is equal to one upon root t. और चलो थर्टीन, यहां से thirteen v is equal to T to the, uh, root t, v is equal to क्या लिखा, root t. 14, v is equal to sine t लिख लिया अपन ने, v is equal to sine t, 1 upon t, ठीक है। 15, v is equal to five t, 16, a is equal to sine omega t, acceleration लिख लो। 17, a is equal to k x, 18, a is equal to k t, 19, v is equal to k x, 20, v is equal to sine x, 21, v is equal to e का power x, v is equal to root under 25 plus x. बताओ किस केस में एक्सेलरेशन कांस्टेंट? कितने सवाल लिखे? 22 सवाल लिखे। कहने को तो ये 22 सवाल है, लेकिन मैंने अभी 3-4 सवाल करा के आपको यही समझाने की कोशिश करना, कर रहा था कि आगे आपको सॉल्व करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप देख के सही आंसर टिक कर दोगे। दिखाऊं बस तुम्हें, देखो एक्सेलरेशन कांस्टेंट नहीं है, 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 किसी में भी एक्सेलरेशन कांस्टेंट नहीं। क्यों? क्योंकि x is one upon t, x के फॉर्मूले में टी स्क्वायर कहाँ आया? ये वन अपॉन रूट टी नहीं आएगा, करके देख लो, अभी मैंने तुम्हें करके दिखाया था। यहाँ पे पावर बढ़ता जाएगा नीचे, ये भी नहीं है। E to the power T जितनी बार डिफ्रेंशिएट करोगे e to the power t रह जाएगा, t to the power three by two, किसी में भी एक्सेलरेशन कांस्टेंट नहीं है। इसमें भी एक्सेलरेशन कांस्टेंट नहीं है। V is equal to t square नहीं है, नहीं है, नहीं है। V is equal to one upon t करते रहोगे डिफ्रेंशिएशन, नीचे में टाइम का पावर बढ़ता रहेगा, नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है, है। एक ही फंक्शन आया जिसमें एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, इसमें नहीं है भाई, ये तो एक्सेलरेशन खुद टाइम पे डिपेंड कर रहा है। ए बराबर के एक्स नहीं है, एक्सेलरेशन पोजीशन पे डिपेंड कर रहा है। ए बराबर के टी नहीं है, एक्सेलरेशन टाइम पे डिपेंड कर रहा है। V is equal to k x नहीं है, इस वेलोसिटी एक्स के प्रोपोर्शनल होता है तो एक्सेलरेशन कांस्टेंट नहीं है। We sine x नहीं है, ये नहीं है। आ, 23, v is equal to k x square नहीं है, ये है, ये है। V is equal to root under twenty five plus x, इसमें एक्सेलरेशन साहब क्या है, कांस्टेंट है। तो हमें ये रट लेना है कि पोजीशन के फंक्शन में टाइम का पावर 2, वेलोसिटी के फंक्शन में टाइम का power 1 and velocity is proportional to root x है, तो ये एक्सेलरेशन कांस्टेंट होगा। या एक्सेलरेशन लिखा हुआ है साहब कि a is equal to 5 metre per second square, तो ये कांस्टेंट एक्सेलरेशन का एग्जाम्पल है। अगर लिखा हुआ है 25 acceleration is equal to pi metre per second square, तो ये कांस्टेंट एक्सेलरेशन का एग्जाम्पल है, तभी कांस्टेंट एक्सेलरेशन होगा। ए बराबर के एक्स मतलब एक्सेलरेशन पोजीशन पे डिपेंड कर रहा है। इस तरह का सवाल आएगा, बताओ इसमें कितने ऐसे सवाल है जिसके लिए आप इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन करेंगे? सारे ही हैं लगभग लगभग, कौन सा सवाल छोड़ के 15, 15 और 22 है acceleration constant. Equation of motion valid है इन दोनों में, बाकी जितने भी सवाल है उसमें इक्वेशन ऑफ मोशन वैलिड नहीं होगा। अगर कुछ भी आपको निकालना है तो इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन ही करना होगा। क्लियर है? अब ये इंपॉर्टेंट कितना है समझिएगा, स्क्रीन पॉज करके लिखिए, स्क्रीन पॉज करो, लिख लो। अब ये कितना इंपॉर्टेंट है समझिए, ये चीज अगर आप समझ गए ना तो काइनेटिक में दस बीस, अ, KINEMATICS में दस बीस परसेंट क्वेश्चन डायरेक्टली आप आंसर टिक कर दोगे बिना कैलकुलेशन का, क्योंकि कांस्टेंट एक्सेलरेशन KINEMATICS में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। कांस्टेंट एक्सेलरेशन KINEMATICS में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। आईआईटी 16 का सवाल देखिएगा। Object is moving in 1D such that velocity v is equal to k root x, then find position as a function of time for same object. उसी ऑब्जेक्ट के लिए कह रहा है, अगर उसका velocity as a function of k root x दिया हुआ है तो position as a function of time दिया होगा। अब बच्चे ये आईडी का सवाल है, v किसका फंक्शन है? देखो बेटा v position का फंक्शन है, रूट एक्स गिवन है, v is proportional to k root x given है, मतलब वेलोसिटी किसका फंक्शन है? पोजीशन का है। अब यहां से मुझे, आ, then find position x as a function of time निकालना है, v हटाना है, यहां पे x और टाइम को इंट्रोड्यूस करना है। सोचने में बहुत मुश्किल सवाल है, लेकिन आंसर एक ही लाइन का है, आंसर है ही नहीं, इसका सॉल्यूशन है ही नहीं, सीधा आंसर है। कैसे देखो, v is proportional to root x है तो पक्की बात है कि एक्सेलरेशन कांस्टेंट होगा, तो पोजीशन टाइम का वही रिलेशन सही होगा जिसमें एक्सेलरेशन कांस्टेंट हो। X is, uh, sorry, position is proportional to t square. Answer, answer आ गया भाई, बस यही है। If v is proportional to root x तो acceleration is constant, तो कांस्टेंट एक्सेलरेशन के लिए ही पोजीशन टाइम ग्रा, अ, पोजीशन टाइम रिलेशन सही होगा और इसी में एक्सेलरेशन कांस्टेंट होता है। और देखिए बढ़िया सवाल फिर से अगेन आईआईटी का, ये सवाल आपको हर किताब, हर मॉड्यूल, हर टेस्ट पेपर में मिलेगा। If velocity of object, velocity v is equal to root under 25 minus 8x, then find acceleration of object, acceleration of object. और हर किताब में जो सॉल्यूशन आपको मिलेगा वो भी समझाता हूँ। बच्चे को क्या बताता है टीचर भी, v is proportional to root x है, और ये कॉमन सवाल है ये सब। V is proportional to क्या है, x का फंक्शन है, तो बच्चे वो कहता है teacher a is equal to लिखो v into d v by d x. अब साहब इसको करो डिफ्रेंशिएट, अब देखो 25 माइनस एट एक्स का पावर वन बाई टू है, तो पहले आउटर फंक्शन वन बाई टू को डिफ्रेंशिएट करो, फिर खेलते रहो, या फिर डायरेक्ट तुम्हें आंसर देखना है तो देखो। इसमें बताओ एक्सेलरेशन कांस्टेंट है कि वेरिएबल कांस्टेंट, तो इक्वेशन ऑफ मोशन वैलिड है, और असल में इक्वेशन ऑफ मोशन ही है ये। कैसे, इस रूट को इधर ले आओ तो ये बनेगा we square, और क्या ये 25 को चाहो तो तुम 5 का होल स्क्वायर भी लिख सकते हो, माइनस एट एक्स रहने दो।
और याद करो थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन क्या है, v square minus, uh, v square is equal to U square plus two x है, है? तो देखो v square, v square, u square, u square minus eight x two x, तो इस टू ए को कंपेयर करोगे तो टू ए बराबर क्या होगा, माइनस एट, टू ए बराबर क्या होगा, माइनस एट, तो ए बराबर minus four metre per second square acceleration. अब इस सवाल का कैलकुलेशन किताबों में देखेंगे आप, बिल्कुल मिल जाएगा आपको, तो सात आठ लाइन में किया होगा। और असल में आप देखें तो देख के ही पता चल रहा है कि eight minus eight is equal to two A, तो a, uh, acceleration is equal to minus four metre per second square answer करके आंसर यही तक यही पहुंचोगे, फिर कहीं और नहीं जाओगे। एक्सेलरेशन ऐसे ही निकालते हैं। तो आपको कुछ समझ आया, कहानी समझ आया, एकदम बेवकूफ़ बनाने वाली बात है, कोई भी खास बात इसमें नहीं है। ठीक है, आगे देखिए I T fourteen, I T fourteen में एक सवाल पूछा था, if velocity of object, कहानी लिखा होगा कि object is moving in one D, है ना, और ब्ला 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 कहानी लिखा होगा, और लास्ट में लिखा होगा कि वेलोसिटी गिवन है, सॉरी एक्सेलरेशन गिवन है माइनस टू रूट we, है ना, and initial velocity, initial velocity is four metre per second at t is equal to zero, then find, then find time when object comes to at rest. वो समय बताइए जब ऑब्जेक्ट रेस्ट में आ जाएगा। ठीक है भाई, कैसे सॉल्व करेंगे देखिए सॉल्यूशन। अब घबराने की जरूरत नहीं है। <clears throat> मैंने लास्ट क्लास में जो सवाल कराया था याद करिए, तो मैं आपको position as a function of time देता था, वेलोसिटी पूछ लेता था, एक्सेलरेशन पूछ लेता था, velocity as a function of time देता था या velocity as a function of position देता था, समझ रहे हो, और आपसे एक्सेलरेशन पूछता था, acceleration as a function of time देता था, फिर आपसे वेलोसिटी पूछता था, acceleration as a function of position देता था, मतलब एक्सेलरेशन किसका फंक्शन बनाया था, टाइम का या पोजीशन का। कॉम्प्लिकेटेड सवाल नहीं पूछा था। लेकिन अभी देखो सवाल क्या कह रहा है कि acceleration as a function of velocity है ये, acceleration a is equal to minus two root v, acceleration as a function of velocity है, ये पता है, इनिशियल वेलोसिटी चार है, तो बताओ किस समय पे ऑब्जेक्ट रेस्ट में आ जाएगा। रेस्ट में आ जाएगा मतलब उसकी फाइनल वेलोसिटी क्या हो जाएगी, जीरो मीटर पर सेकेंड। कैसे सॉल्व करेंगे सुनो ध्यान से। A is equal to minus two root v given. हमें क्या चाहिए, हमें वो समय चाहिए जब वेलोसिटी जीरो हो जाएगा, मतलब वेलोसिटी और टाइम का रिलेशन चाहिए, वेलोसिटी और टाइम का रिलेशन चाहिए, तो इस ए को हटा के D V by D T लिखो। ऐसे मत सोचो कि इंटीग्रेशन करना है कि डिफरेंशिएशन करना है, तुम तो ऐसे सोचो बस कि मुझे किसके बीच रिलेशन निकालना है वो लेके आना पड़ेगा, मुझे टाइम चाहिए, तो यहाँ पे ए को D V by D T लिखो। तुम ये भी कह सकते हो कि सर मैं ए को चेंज नहीं करूंगा, मैं वी को लिखूंगा D x by D T, वहां से भी तो टाइम आएगा, बिल्कुल आएगा, लेकिन वेलोसिटी तो चला जाएगा, और तुम्हें यही तो निकालना है कि कौन से टाइम पे वेलोसिटी जीरो है, और यहाँ से वेलोसिटी चला जाएगा और पोजीशन आ जाएगा, जो पोजीशन ना तो गिवन है ना तो आपको निकालना है, तो क्यों पोजीशन को लेके आओगे, और एक्सेलरेशन का तुम्हें कोई काम है नहीं।
वो ये थोड़ी ना पूछा है कि जब वेलोसिटी जीरो है तो एक्सेलरेशन बताओ, वो तो कह रहा है कि जिस इंस्टेंट पे ऑब्जेक्ट रुकेगा <clears throat> वो टाइम बताओ कब होगा। तो आप ऐसे रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग फंक्शन को चेंज करेंगे। ए को लिखेंगे d v by d t, अच्छा ए को v into d v by d x भी लिख सकते हैं, तो फिर से आपको टाइम चाहिए ना, पोजीशन नहीं चाहिए, ठीक है। इज इक्वल टू क्या लिखेंगे बताइए, माइनस टू रूट वी। अब समझिएगा प्लीज, डी वी वेलोसिटी का इंटीग्रेशन करना है तो वेलोसिटी v का इंटीग्रेशन डी वी के रिस्पेक्ट में ही होगा। एक साथ जैसे एक मतलब एक तरह के लोग एक साथ चिपक जाते हैं, तो रूट we को किसी तरीके से इधर लाओ तो ये हो जाएगा डी वी बटा root v is equal to minus two into d t. Integration कर दो, कांस्टेंट टर्म बाहर रख के। जब टाइम जीरो था तो वेलोसिटी फोर था, देखो टाइम जीरो तो वेलोसिटी फोर है, और किसी भी टी टाइम पे मान लो वेलोसिटी we आ रहा है, कोई खास बात नहीं, बाद में वेलोसिटी जीरो रख के टाइम निकाल लेंगे। अब यहाँ से इंटीग्रेशन करोगे बेटा ये रूट we है, अब देखना रूट we मतलब ऊपर जाएगा तो v का पावर माइनस हाफ, तो इंटीग्रेशन करोगे तो v का power minus half plus one divided by minus half plus one is equal to ये हो जाएगा आपका रूट we into two. देखो minus half plus one, one by two, two ऊपर चला जाएगा और v का पावर हाफ बचेगा मतलब रूट we हो गया। ये इंटीग्रेशन आ गया इसका। Limit four to v is equal to minus two t, ये आ गया साहब। अब अपर लिमिट रखेंगे आप v, तो ये आएगा टू रूट we, और टू से टू तो कैंसिल भी कर सकते हो, कोई खास बात नहीं है। तो ये बचेगा आपका root v minus root four is equal to t minus t, ये माइनस रहेगा एज it is. अब ये आ गया तुम्हें वेलोसिटी और टाइम का रिलेशन। उसने क्या बोला था कि वो टाइम बताओ जब वेलोसिटी जीरो है, तो वेलोसिटी को क्या रखने को बोला था उसने, जीरो, तो वेलोसिटी को अपन रख देंगे जीरो। तो क्या आया, minus t is equal to minus two, root four is minus two, minus से माइनस कैंसिल हो जाएगा, टी बराबर two second is a correct answer. Clear है क्या, बात समझ में आ गया ये? चलिए स्क्रीन पॉज करके लिखिए, <clears throat> स्क्रीन पॉज करके लिखिए बेटा, ठीक है, लिख लिया, ठीक है। तो ये थोड़े से अच्छे सवाल हैं। अब फिर से बात करते हैं अच्छे सवाल। अब आप ये कह सकते हैं सर अच्छे सवाल एग्जाम में आते हैं क्या? बिल्कुल आते हैं। दूसरी बात, अगर मान लो कि कभी-कभी एक दो सवाल आसान आपके एग्जाम में आ रहे हैं, तो आप जितने अच्छे सवाल की प्रैक्टिस करोगे घर पे बैठ के, क्योंकि घर पे बैठ के आपके पास इन्फाइनाइट टाइम है, तो घर पे बैठ के अच्छे क्वेश्चन करने की प्रैक्टिस करो, तब जाके एग्जाम में आप आसान सवाल जल्दी से कर पाओगे। इतना तो याद रखना, चाहे वो आईआईटी मेन की पेपर हो या neet का पेपर हो। एग्जाम में जब बच्चा बैठता है, एग्जाम में जब बच्चा बैठता है तो वो वही सवाल ज़्यादा एक्यूरेट और इफिशिएंटली कर सकता है जो सवाल वो पहले किया हो। फर्स्ट टाइम में जब वो नया क्वेश्चन अटैम्प्ट करता है तो कुछ एरर या टाइम ज़्यादा ही लगता है उसको। कर लोगे ऐसी बात नहीं है, लेकिन उसमें टाइम और, आ, एक्यूरेसी की दिक्कत आएगी। लेकिन अगर वो सवाल पहले किया हुआ है, उससे ज़्यादा अच्छे सवाल पहले किए हुए हैं, तो सवाल करना आपके लिए आसान होगा, ठीक है ना। आगे देखिए question, object is moving such that Object is moving such that relation between time and position is given as, relation between time and position, time and position is given as t is equal to alpha x plus beta x square. पहले बहुत बढ़िया होता था कि x as a function of time दिया होता था, यहाँ पे time as a function of x दिया है। Then find acceleration as a function of velocity. अब लो भाई, पूछ तो बहुत मुश्किल काम दिया, acceleration as a function of velocity. ना तो यहाँ पे कहीं वेलोसिटी है, ना ही कहीं यहाँ पे एक्सेलरेशन है, और आपसे पूछ रहा है acceleration as a function of velocity, मतलब एक्सेलरेशन के फॉर्मूले में आपको वेलोसिटी ही दिखना चाहिए। आइए करते हैं। देखिए बेटा, t is equal to alpha x plus beta x square, इसको डिफ्रेंशिएट कर दीजिए with respect to time, differentiate with respect to time, कोई खास बात नहीं है। वेलोसिटी चाहिए ना, फिर तो एक्सेलरेशन की बात के बारे में बात करेंगे। नहीं सर एक्सेलरेशन चाहिए, अरे फंक्शन ऑफ वेलोसिटी चाहिए तो वेलोसिटी तो आना ही चाहिए ना रिलेशन में। तो टाइम के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करो तो d t by d t क्या होगा, one is equal to alpha बाहर, ये होगा d x by d t plus beta d x square by d t. अब यहाँ पे एक टेक्निकल एरर है कि d A, d x by d t तो अपने को पता है कि वेलोसिटी होता है, कोई खास बात नहीं है, लेकिन जब आप ये डिफरेंशिएशन करोगे d x square by d t तो यहाँ पे x square into d t है, एक्स का डिफरेंशिएशन टाइम करा नहीं सकता, क्लियर है। तो क्या करते हैं ऐसे केस में, डी एक्स से मल्टीप्लाई और डी एक्स से डिवाइड करते हैं। ये डी एक्स आगे ले आओ तो ये बनेगा d x square by d x, तो ये हो जाएगा टू एक्स, और ये डी टी ऊपर में d x by d t तो ये हो जाएगा वी। यहाँ से we common निकाल लो, तो वी बेटा कॉमन निकालोगे तो ये बनेगा alpha plus two beta x. उस alpha plus two beta x को नीचे ले जाओ तो वी बराबर बनेगा one upon alpha plus two beta x. ये आ गया वेलोसिटी। अब velocity as a function of क्या है, एक्स है। वेलोसिटी टाइम पे डिपेंडेंट नहीं है, किस पे डिपेंडेंट है, एक्स पे। तो अगर आपको एक्सेलरेशन निकालना तो लिखना पड़ेगा डी वी, आ, सॉरी, ए बराबर v into d v by d x, ये आपको लिखना पड़ेगा। सर ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, लिख लेंगे। अब तो इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, d v by d x find out करते हैं। तो इसको कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे, दो तरीका है। <clears throat> एक तरीका है डिवीजन रूल, ऊपर में फंक्शन वन नीचे ये, इसको डिफ्रेंशिएट कर लो डिवीजन रूल से। तो डिवीजन रूल कहता है कि ऊपर वाले का डिफ्रेंशिएशन तो वन का डिफ्रेंशिएशन जीरो और नीचे वाला ऊपर एज it is यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा। फिर माइनस ऊपर वाला वन और ये alpha plus two beta x का ऊपर ले जाकर जब डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो अल्फा का डिफ्रेंशिएशन एक्स के रिस्पेक्ट में जीरो, टू बीटा बार एक्स का डिफ्रेंशिएशन वन, तो ये हो जाएगा two beta divided by alpha plus two beta x का whole square is equal to क्या बनेगा टर्म, देखिए यहाँ पे टर्म बनेगा आपका minus two beta minus two beta divided by alpha plus two beta x, alpha plus two beta x का होल स्क्वायर, ये टर्म बना।
डन। अब क्या, तो ये आपका आया है अभी dv by dx। Acceleration निकालने के लिए दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, तो आइए दोनों को मल्टीप्लाई करके देखते हैं क्या बनता है। A is equal to v की वैल्यू बोलो one upon alpha plus two beta x, right. अच्छा dv by dx बोलो minus two beta divided by alpha plus two beta x का होल स्क्वायर। तो एक काम करो ना, नीचे alpha plus two beta x का पावर वन है, alpha plus two beta x का स्क्वायर है, तो आप लिख सकते हो ए बराबर माइनस टू बीटा बाहर लिख लो, इसको लिख सकते हो one upon alpha plus two beta x का पावर थ्री। सर ऊपर कैसे चला गया पावर? अरे भाई नीचे वाला टर्म तो नीचे ही है ना, इसका पावर क्यूब और वन का पावर क्यूब तो वन ही होगा। ठीक है, ये आंसर आ गया क्या? नहीं, ये एक्सेलरेशन आया है लेकिन as a function of position आया। एग्जाम में आपसे पूछा था acceleration as a function of, acceleration as a function of, uh, velocity, यहाँ पे लिखा है acceleration as a function of velocity. तो वेलोसिटी को इसमें लाने की कोशिश करेंगे और आप ढंग से देखेंगे तो वेलोसिटी ही आपको दिखेगा। वेलोसिटी देखिए यहाँ पे क्या है, one upon alpha plus two beta x, one upon alpha plus two beta x, तो ये एग्जैक्टली वेलोसिटी है। तो एक्सेलरेशन is equal to होगा minus two beta v cube, ये आंसर आ गया। क्लियर है, समझ आया ये बात? ठीक है। अब मैं तुम्हें एक जबरदस्त तरीका बताऊं, जुगाड़ बताऊं एक बढ़िया, आप डायरेक्ट आंसर लिख सकते हैं। आईआईटी एडवांस का सवाल है 2015 का, हर किताब मॉड्यूल में आपको मिल जाएगा। कुछ ऐसे सवाल आईआईटी और कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं जिसका लॉन्ग टर्म इंपैक्ट होता है। लॉन्ग टर्म इंपैक्ट मतलब जबरदस्त सवाल के रूप में उसको देखते हैं और हर कोचिंग वाले, हर, अ, बुक वाले उसको अपने बुक में और कोचिंग इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल में जगह देते हैं। तो ये सवाल इतना फेमस हुआ कि हर जगह आपको दिख जाएगा। और ये सवाल का सॉल्यूशन आपको लगेगा आसान है, लेकिन आप खुद करोगे तो कहीं ना कहीं फंस जाते। ठीक है, आंसर आ गया। सर आप कुछ कह रहे थे? हाँ मैं कह रहा था, मैं बिना कैलकुलेशन का सही आंसर टिक कर दूंगा। कैसे? एग्जाम में चार ऑप्शन भी था। अब मैं क्या करूंगा, आ, आपको याद दिला दूं चार ऑप्शन क्या था, मैं लिख देता हूं two alpha beta v, option B है two alpha v cube, option C है two beta v cube, option D है two beta square v square. ये आंसर है। अब ये चार ऑप्शन में से सही ऑप्शन आप सर कैसे लिख दोगे? तो सुनो, ये अल्फा और बीटा एक कांस्टेंट है, इसका फिक्स न्यूमेरिकल वैल्यू हमें नहीं पता। मैं डायमेंशनली लिख दूंगा क्योंकि अल्फा और बीटा का कुछ ना कुछ डायमेंशन होगा। तुमसे पूछा है एक्सेलरेशन, तो चार ऑप्शन में वही ऑप्शन सही होगा जिसमें एक्सेलरेशन का डायमेंशन बनेगा। देखो मैं दिखाता हूं आपको, यहाँ पे अल्फा को क्या लिख सकता हूं, सोचना, टी बराबर अल्फा एक्स बीटा एक्स स्क्वायर, तो डायमेंशनली ये और ये और ये टर्म बराबर होनी चाहिए। तो मैं अल्फा को लिख सकता हूँ टी बाई एक्स लिख सकता हूँ यार, और बीटा को लिख सकता हूँ T by x square. Dimensionally बोल रहा हूँ मैं, क्या बोल रहा हूँ मैं, डायमेंशनली बोल रहा हूँ।
डायमेंशनली तो लिख ही सकता हूँ ना, ये वेलोसिटी देखो मास प्लस मास कर सकते हैं, मास प्लस वेलोसिटी तो होता ही नहीं है। बताओ तो चार सेकेंड प्लस दो केजी कितना होगा, कुछ नहीं होगा, केजी को सेकेंड में ऐड नहीं कर सकते। तो ये और ये टर्म डायमेंशनल बराबर और ये टाइम के बराबर है, तो अल्फा बराबर टी बाई एक्स, बीटा बराबर टी बाई एक्स स्क्वायर। अब यहाँ पे मैं ऑप्शन डायरेक्ट चेक कर लूंगा। ऑप्शन जब मैं चेक करूंगा तो पहला ऑप्शन चेक करता हूँ, अल्फा की वैल्यू बोलो टी बाई एक्स, बीटा की वैल्यू बोलो टी बाई एक्स स्क्वायर, और वेलोसिटी क्या होता है, <clears throat> velocity होगा आपका एक्स बाई टी। तो देखो ऑप्शन नंबर ये चेक करते हैं, टू तो कांस्टेंट है, अल्फा होगा T by X, T by X square, और वेलोसिटी होता है आपका X by T, velocity position upon time ही तो होता है। यहाँ से देखेंगे तो X by T, X by T cut गया, तो टी बाई एक्स स्क्वायर आ रहा है। ये एक्सेलरेशन थोड़ी ना होता है, एक्सेलरेशन होता है डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम का स्क्वायर। अरे मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है ना वो, तो ये कहाँ आ रहा है, ये सेकंड बटा मीटर स्क्वायर आ रहा है, गलत है। टू अल्फा वी क्यू, तो अल्फा बोलो टी बाई एक्स होता है सर, वी क्यू बोलो एक्स क्यूब बटा टी क्यूब, यहाँ से देखोगे तो एक्स स्क्वायर बटा टी स्क्वायर आ रहा है, ये एक्सेलरेशन नहीं बनेगा। Two beta V cube, beta बोलो टी बाई एक्स स्क्वायर है सर, वी क्यू बोलो तो एक्स क्यूब वेलोसिटी होता है मीटर पर सेकेंड, तो मीटर डिस्टेंस बटा टाइम का क्यूब, यहाँ से एक्स स्क्वायर से एक्स क्यूब कटेगा तो एक्स बचेगा, ये टी स्क्वायर बचेगा। देखो ये आंसर आ गया टू बीटा वी क्यू, ये रहा आंसर तुम्हारा टू बीटा वी क्यू, ये भी नहीं बैठेगा, बस हो गया आंसर आ गया। तो एग्जाम में हमें सब्जेक्टिव पेपर तो देना नहीं है, हमें तो वो सारी चीज़ें सीखना पड़ेगा जिससे आंसर बहुत जल्दी निकाल सकते हैं। तो अभी तो आपका physics स्टार्ट हुआ है बेटा, अभी तो पढ़ना आप शुरू कर रहे हो, धीरे धीरे बहुत ऐसी चीज़ें सिखाऊंगा जिसके लिए बुद्धि चाहिए होगा, physics नहीं चाहिए। बेसिक कंसेप्ट से आप अच्छे अच्छे सवाल का आंसर डायरेक्ट निकाल सकते हैं। क्लियर है? ऐसा नहीं कि यही एक तरीका है, इन नंबर ऑफ तरीका मैं आपको physics सिखा दूंगा। physics एक, physics एक लॉजिक है, लॉजिकल बुद्धि वाली सब्जेक्ट है बस। क्लियर है? तो स्क्रीन पॉज करके पहले इसको लिखिए, स्क्रीन पॉज करके लिखिए बेटा, लिख लिया। आगे देखिए सवाल, आगे देखिए सवाल, फिर से आईडी का ही पूछा हुआ अच्छा सवाल है। If object is moving such that its acceleration a is equal to, object is moving such that its acceleration a is equal to 6 minus 2b, है ना, acceleration given है ऑब्जेक्ट का, a is equal to 6 minus 2b, कहानी लिखा होगा object is moving such that its acceleration and velocity is related as this, बात खत्म, acceleration velocity का फंक्शन गिवन है। If u is 0 at t is 0, then find velocity as a function of time. Then find vt लिखने का मतलब क्या, ब्रैकेट में t लिखने का मतलब क्या, velocity as a function of time, velocity as a function of time बताइए। <clears throat> बढ़िया सवाल है। एक्सेलरेशन और वेलोसिटी का फंक्शन गिवन है और आपको चाहिए वेलोसिटी एंड टाइम। क्या करेंगे देखिए, ए को लिखेंगे dv by dx, नहीं, d v by d t is equal to six minus two. आप मुझे बताएंगे मैंने d v into d v by d x क्यों नहीं लिखा? क्योंकि पोजीशन की बात ही नहीं है कहीं, तो क्यों मैं उसको पोजीशन को इंट्रोड्यूस करूंगा। मैं तो जो गिवन है एक्सेलरेशन एंड वेलोसिटी, और मुझे चाहिए वेलोसिटी एंड टाइम, तो वेलोसिटी को रखूंगा और एक्सेलरेशन को हटा के कोशिश करूंगा टाइम आ जाए, और जैसे ही मैंने ए को लिखा d by d t, time आ गया। अब जब इंटीग्रेशन करूंगा तो टाइम अलग चला जाएगा और dv के साथ ये v वाला फैक्टर चिपकेगा, तो v बटा सिक्स माइनस टू we लग रहा होगा बड़ा आसान हो गया सर, लेकिन अभी रुकिए, मुश्किल है सवाल। जब इंटीग्रेशन करेंगे तो ध्यान दीजिए dv बटा वन माइनस टू we नीचे लीनियर फंक्शन है, तो इसमें अल्जेब्रिक इंटीग्रेशन वैलिड नहीं होगा, इसका इंटीग्रेशन होगा log six minus two v बटा माइनस टू। आधे बच्चे यहीं गलती कर देते हैं, इसका इंटीग्रेशन ही नहीं कर पाते, तो इसका इंटीग्रेशन होगा log six minus two v बटा माइनस टू, ये v के मल्टीप्लायर माइनस टू से डिवाइड करेंगे। लोअर लिमिट is zero, कब? जब t zero था तो वेलोसिटी जीरो था, किसी भी t time पे वेलोसिटी v चाहिए तो ये v is equal to t, ये आएगा साहब। अब जब यहाँ पे लिमिट पुट करोगे तो ये v जब रखोगे तो ये होगा log six minus two v, ये माइनस टू कॉन्स्टेंट है उसको उधर भेज दो, है ना, अपर लिमिट रखो v, lower limit zero रखोगे तो यहाँ भी बच्चे गलती करते हैं कई बार, बीस तीस परसेंट बच्चे यहाँ पे गलती कर देते हैं, जब ये जीरो रखते हैं तो उसको जीरो ही मान लेते हैं, ये जीरो नहीं होगा, जब आप यहाँ पे जीरो रखेंगे तो लॉग सिक्स बनेगा, क्या बनेगा भाई ये लॉग सिक्स, we zero रखोगे तो लॉग सिक्स, माइनस टू को उधर भेज दो। अभी log a by log b, log a minus log b क्या बनता है, लॉग ए बाई बी, तो ये बनेगा log six minus, sorry six minus two b by six is equal to minus two. अब यहाँ पे एंटी लॉग की प्रॉपर्टी यूज करेंगे आप, क्या यूज करेंगे, एंटी लॉग। एंटी लॉग असल में लॉग क्या होता है, पावर का कंसेप्ट, मतलब यहाँ पे natural log on the base e है, तो असल में ये जो ये, ये जो फंक्शन दिख रहा है ये आपको रिजल्ट दिख रहा है, ई का पावर ये बराबर ये, तो ई का power minus two, oh my god t भी तो था, तो ये ई उधर चला जाएगा, तो ई का power minus two t, exactly ये ई का पावर ये का रिजल्ट ये होगा, तो ई का power minus two t result ये होगा, तो six minus two v by six. Clear है? मतलब मेन लॉग के कंसेप्ट से उसको पावर के कंसेप्ट में चेंज करना। तो ये होता है बेस, और ये बेस का ये होता है पावर, ये होता है रिजल्ट। तो बेस ई का पावर माइनस टू टी, देखो ई का power minus two t is equal to this. यहाँ से आपको वेलोसिटी चाहिए था, तो ढंग से देखिएगा, तो इस सिक्स को दोनों तरफ डिवाइड कर लेंगे आप, या सिक्स को यहाँ ले आए तो six e to the power minus two t is equal to six minus two v, minus two v को इधर ले आए और इसको इधर ले जा, सिक्स को कॉमन निकाले तो सिक्स वन माइनस ई का पावर माइनस टू टी, ये टू से कैंसिल होगा तो आएगा थ्री, तो we is equal to आ गया थ्री वन माइनस ई का पावर माइनस टू टी। ये आ गया velocity as a function of time. अगर इसका ग्राफ बनाएंगे तो ग्राफ भी मैंने आपको पढ़ाया था, आपको याद है, मैंने आपको समझाया था, एक्सपोनेंशियल डीके का ग्राफ ऐसा बनता है और वन माइनस एक्सपोनेंशियल डीके का ऐसा बनता है, ये बनेगा ग्राफ। अब वेरीफाई कर लीजिए आराम से, जब <clears throat> T को लार्ज रखेंगे तो ई का पावर माइनस जीरो क्या हो जाता है, वन, तो ये वन माइनस सॉरी ई का पावर माइनस इनफाइनाइट हो जाता है जीरो, ई का पावर इनफाइनाइट नहीं, ई का पावर माइनस इनफाइनाइट है, तो टाइम को बहुत लार्ज रखोगे तो ई का पावर माइनस इनफाइनाइट हो जाएगा जीरो, तो v बराबर यहाँ सीधा आएगा थ्री, तो लास्ट टाइम के बाद वेलोसिटी हो जाएगा थ्री। क्लियर है क्या ये बात समझ आ रहा है? ये आपका सॉल्यूशन है। क्लियर है? और देखो अच्छे सवाल, if acceleration sorry acceleration as a function of velocity तो मैंने बहुत सारे दे दिए, ठीक है ना, वेलोसिटी देता हूँ। If velocity, if velocity v is equal to k x square, velocity क्या लिखा है मैंने, या एसेलरेशन दे देता हूँ k x square. If acceleration a is equal to k x square, acceleration देता हूँ मैं क्योंकि वेलोसिटी दूंगा और फिर मैं पोजीशन पूछने वाला था तो बड़ा आसान हो जाएगा निकालना, ठीक है ना। अब मैं तुमसे बढ़िया सवाल पूछता हूँ, if velocity a is equal to k x square, velocity sorry acceleration is equal to k x square, then find, एक काम करो के एक्स स्क्वायर तो बड़ा आसान है, कोई खास बात नहीं, then find velocity as a function of x, as a function of x, बड़ा आसान हो गया। तो कैसे आसान हो गया, तो देखो a is equal to k x square है, तो a को लिख सकते हो आप v into d v by d x, बिल्कुल लिख सकते हैं। A को क्या लिख सकते हैं, v into d v by d x is equal to k x square. D x को यहां पे ले जाओ तो ये बनेगा v into d v is equal to k x square into d x, integrate कर दो। मान लो ये पोजीशन जीरो पे वेलोसिटी जीरो था तो ये होगा आपका v square by two is equal to k बाहर, एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन होगा x to the power three by three, है ना, टू यहाँ ले आ जाएगा, तो v is equal to two k x cube by three का पावर हाफ। क्यों? क्योंकि ये स्क्वायर था। यही सवाल बच्चों के लिए मुश्किल हो जाता है। मुश्किल कहाँ हो रहा है यार, कैलकुल इंटीग्रेशन में ना, इंटीग्रेशन तो v into D V का इंटीग्रेशन होगा v square by two, x square का इंटीग्रेशन होगा एक्स का पावर थ्री बाई थ्री, तो फिर मुश्किल कहाँ हो जाता है बेटा? मुश्किल ये समझना नहीं हो-, होता है बच्चों के लिए कि अगर ए एक्स का फंक्शन है तो we x का फंक्शन कैसे निकालेंगे। कुछ नहीं करना भाई, ए को D V by D T लिखोगे तो फंस जाओगे ना, तो सवाल में टाइम की बात कर रहा है ना ही रिजल्ट जो तुम्हें चाहिए उसमें टाइम की बात कर रहा है, तो फिर इसको चेंज करने की कोई जरूरत नहीं है। समझ आया मैं क्या कह रहा हूं? क्लियर है? आगे देखो, स्क्रीन पॉज करके लिख लिया था ना, नहीं लिखा था तो जब मैं उस तरफ लिख रहा था तब स्क्रीन पॉज के ये पॉज करके ये वाला हिस्सा लिख लो, कोई खास बात नहीं। जब मैं उस तरफ हूँ थोड़ा पीछे चले जाओ, जब मैं उधर था तो स्क्रीन पॉज करके ये वाला पार्ट लिख लो, ठीक है ना। अभी मैं जब मिटा रहा हूँ तो स्क्रीन पॉज करके ये लिख लो, कोई खास बात नहीं है। ऐसे देखो, if acceleration a is equal to two v square then find velocity as a function of time, Velocity as a function of time, velocity as a function of time चाहिए। अब क्या करेंगे, वेलोसिटी निकालना है मुझे, किसके फंक्शन में, टाइम के फंक्शन में, v और t। यहाँ पे a गिवन है, कोई दिक्कत नहीं है। A को क्या लिख लोगे, dv by D T is equal to two V square. D T यहाँ ले जाएगा, वी स्क्वायर नीचे ले आओ, तो d v by V square is equal to two into D T. Integrate कर दो, यहाँ से velocity as a function of time आ जाएगा। समझ पा रहे हो तुम, कोई खास बात नहीं है। अगर तुम्हारे पास दिया हुआ है कि <clears throat> a is equal to two V square, then find acceleration as a function of time. क्या पूछ रहा है, acceleration as a function of time. कोई खास बात नहीं, a को लिखो v into d by d x. Clear है? तो जब आपको कोई एक फंक्शन, एक, अ, फिजिकल क्वांटिटी दूसरे के टर्म्स में गिवन है और कोई तीसरा पूछ रहा है, तो तुम बस ये कोशिश करो कि अनवांटेड टर्म नहीं है, जो निकालना है उसी के टर्म्स में कन्वर्ट करो। और कन्वर्ट करने के लिए हमारे पास बस दो ही तीन रिलेशन है, जैसे x, v और a। तो यहाँ से यहाँ तक जाने के लिए आप लिखते हो, अ, अ, v is equal to d x by d t. तो v को मैं सिर्फ d x by d t replace कर सकता हूँ ना भाई। और अगर आप वेलोसिटी पता है एक्सेलरेशन निकालने के लिए, तो आप लिखते हो d v by D T और v into d v by d x, है ना। तो एक्सेलरेशन अगर कहीं गिवन है और तुम्हें कुछ भी पूछ रहा है, तो तुम उस टाइम के टर्म से कुछ भी पूछ रहा है तो v into D V by D T लिख लोगे, या पोजीशन के टर्म्स में पूछ रहा है, सॉरी टाइम के टर्म्स में पूछ रहा है तो a को d v by D T लिख सकते हो, पोजीशन के टर्म्स में पूछ रहा है तो a को v into d v by D x लिख सकते हो, है ना। और फिर इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन करके जो डिजायर्ड रिजल्ट है वो निकाल लो। कोई खास बात नहीं, ऐसे सवाल बहुत आसान होते हैं और ये सिर्फ KINEMATICS की बात नहीं है, आगे आने वाले हर चैप्टर में इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्लियर है ये बात? तो यहाँ तक स्क्रीन पॉज करके लिख लीजिए। मॉड्यूल से, किताबों से जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा सीखेंगे, उतनी गलती करेंगे और फिर उतना ज़्यादा सीखेंगे। ठीक है बेटा, अगली क्लास में हम लोग कांस्टेंट एक्सेलरेशन पे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। पहले इक्वेशन ऑफ मोशन ड्राइव करेंगे, फिर कांस्टेंट मोशन, अ, अ, कांस्टेंट एक्सेलरेशन के लिए ही इक्वेशन ऑफ मोशन वैलिड होता है। तो कांस्टेंट एक्सेलरेशन के लिए पहले इक्वेशन ऑफ मोशन ड्राइव करेंगे, फिर इक्वेशन ऑफ मोशन पे बेस्ड कांस्टेंट एक्सेलरेशन के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे यूजिंग इक्वेशन ऑफ मोशन। ठीक है।